दोस्तो आज कल के बदलते मौसम जैसे की ठंड़ और गर्म एक साथ पढ़ना अचानक से जलवाईों में परवेतन आली कारणों से कई लोगों को सूखी खासी का सामना करना पढ़ रहा है तो आज की इस वीडिये महमें कैसे प्रोड़क की बात करेंगे जो की सूखी खासी के उपचार में काफी लाग दायक है जी हाँ दोस्तो आज की इस वीडिये महमें बात करेंगे सिब्जल लाउक सपिस्तान ख्यार संबरी के बारे में दूस्तो इसके इस्तमाल से मतली और उल्टी का हिलाज किया जाता है। शिवज लॉग्स क फिस्तान ख предлаг फ्यार संबरी गले की जलन उप्रभावी ढंग से नियंतृति करता है। सिवज लॉग्स लॉग्स क हफिस्तान खounces फ्यार संबरी सांसों की दूर्गंत का हिलाज करने मदद करता है। शबज़ लोक सबस्थानख्यार संबरी ब्रोकाइटीस और एलरजीरीनासिस से लड़ता है शबज़ लोक सबस्थानख्यार संबरी नजला झुकाम सर्दी खासी की एक मज़ूर बेजोर यूनानियो सदी है दोसरे निच्रल इंगिडन से बना हुआ है यही करण है कि इसके कोई साइड इफेक्ट भी देखने को नहीं मिलेगा सिब्जल लाउक सपस्तान ख्यार संबरी के इस्तमाल से पुराने से पुराने नजला जुकाम या पुरानी से पुरानी खांसी ठीक हो सकती है सिब्जल लाउक सपस्तान ख्यार संबरी गले की ख्रास को भी ठीक करती है इसके साथ साथ टॉंसिल और गले की सूजन में भी लाजवाब काम करती है सिब्जल लाउक सपस्तान ख्यार संबरी गले में किसी भी तरह के इंफेक्शन या सूजन को दूर करता है इसके लावा इसके इस्तमाल से समान्य खासी, सर्दी, बहती नाग, नाग की बीड और गले में खरास के लिए ये काफी लावकारी होता है दोस्तों ये गले के खरास के लिए एक हरबल पूरक के रूप में कारे करता है सिब्जल लावक सपस्तान ख्यार समबरी पुरानी और तीवर ब्रोकाइटिस्ट और काली और दमा खासी के इलाज में काफी परभावी है सिब्जल लावक सपस्तान ख्यार समबरी खासी के लिए एक परभावी हरबल उपचार के रूप में कारे करता है सिब्जर लाउक सपिस्तान क्यार संबरी खांसी सर्दी जुकाम गले की खरास टोंसे से बिमारियों के लिए एक बेजोड दावा है सिब्जल लाउक्स अपिस्तान खेर संबरी नजला, जुकाम, सर्दी, खासी के लिए एक मसहुर, बेजोर, युनानी और सधी के रूप में जाना करता है सिब्ज़ लाउक्स अपिस्तान खेर संबरी के इस्तमाल से पुराने से पुराने नजला, जुकाम या पुराने से पुराने खासी सदीच छीख हो सकती है सिब्ज लाउक सापस्तान खेर संबरी इंफ्लूएञ्जा जैसी प्रोबिम में भी काफि लाभकारी होता है सिब्ज लाउक खेर संबरी छाती मिजवा बलगम को पतला करके बाहर निकालने में काफि लाभकारी होता है तो दोस्तो ये तर शे इसके बेनिफिट्स अब आगे इसकी डोजिस की बात करते हैं तो दोस्तो इसे आप 10 ग्राम दीन में 3 बर गुन गुने पानी के साथ ले सकते हैं बेतर रिजल्ट चाहते हैं तो अपने चीकी सख से ज़रूर पारामर्स ले दोस्तो अगर इस प्रोड़क्ट से रिलेटेड कोई इंक्वाईरी चाहते हैं तो स्क्रीन पर सोहरे नंबर पर कॉल करके बीजिज़ग पूछ सकते हैं और हाँ यह हमारे बिजनेस पार्टनर है अब इन में से किसी वेबसाइट पर जाके इस प्रोड़क्ट को या सिबजर के प्रोड़क्ट को बाई कर सकते हैं थैंक्स फूर वाचिंग